नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं कुंभ लग्न के बारहों भावों में सूर्य के प्रभाव को लेकर के। कल हमारी बातचीत मकर लग्न के बारहों भावों में सूर्य के प्रभाव को लेकर के हुई थी। प्रिय दर्शकों, यह शनि की मूल त्रिकोण राशि है। यह तो आप सभी जानते हैं कि शनि और सूर्य आपस में नैसर्गिक मित्र नहीं हैं। अब बात चल रही है कुंभ लग्न की। पहले बता चुका हूं कि लग्न में सर्वश्रेष्ठतम राशियों में से इस राशि की भी गणना है, यानी कुंभ राशि यदि आपके लग्न में बनती है तो यह सर्वश्रेष्ठतम राशि है। वायु तत्व की यह राशि है और यहां पर अगर त्रिकोणों को देखें तो यह स्थिर राशि, द्विस्वभाव और यहां पर है चर राशि। इस लग्न की बात करूं तो शनि यहां पर इस लग्न के मालिक हैं। शुक्र और बुध सर्वाधिक कारक ग्रहों में से एक होते हैं। यहां पर सूर्य कारक नहीं है, परंतु वो केंद्र के मालिक हैं। और यह ध्यान देने योग्य बात है कि कुंडली चाहे स्त्री की हो या पुरुष की, सप्तम भाव का विशेष महत्व है। क्यों? क्योंकि यहां जो भी ग्रह बैठेगा आप अपनी सातवीं दृष्टि से आपको देखेगा, आप लग्न को देखेगा, आपको देखेगा, यानी आपके व्यक्तित्व से संबंध बनाएगा। प्रिय दर्शकों, यहां यह बात याद रखनी है कि लग्न कोई भी हो, मेष से लेकर के मीन पर्यंत, यहां पर अगर सूर्य बैठे हैं तो सूर्य कभी खराब फल नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो वो यहां कारक होते हैं, एक। दूसरा, आपके व्यक्तित्व में जब तेज का समन्वय होगा, यानी आपसे जब सूर्य जुड़ेंगे, आपसे जब तेज जुड़ेगा, तो यह निस्संदेह अच्छा ही होगा। किसी भी व्यक्ति के अंदर तेजस्विता या तेज आना सदैव अच्छा ही होने वाला है, चाहे वो धनवान हो, चाहे वो गरीब, चाहे वो ज्ञानवान हो, चाहे वो अज्ञानी। अगर उसके चेहरे से तेज दिखाई पड़े, जो कि लग्नगत सूर्य दिखा देखने से भी पता चलता है कि तेज उस जातक में अपने आप ही आ जाती है, तेज उसमें दिखाई पड़ने लगता है। हां, अगर ये सूर्य बलाबल के साथ हो तो निश्चित ही जातक को उग्र और क्रोधी स्वभाव का होगा। निश्चित ही वो सूर्य उस व्यक्ति को जलाएंगे और उस अवस्था में वो व्यक्ति कृशकाय हो सकता है, दुबला पतला हो सकता है। लेकिन यहां बैठे सूर्य जातक की वाणी में, जातक के ज्ञान में, जातक के तेज में और जातक के अंदर एक अद्भुत सम्मोहन की शक्ति भर देते हैं। वो व्यक्ति क्रोध भी करे तो लोग उससे जुड़ते ही जुड़ते हैं। तो यदि आपकी कुंडली में लग्नगत हैं सूर्य, तो ये निस्संदेह श्रेष्ठ फल देगा। यहां कई लोगों के मन में यह प्रश्न उत्पन्न होगा कि क्या यह तुला राशि के लिए भी बात है? निश्चित रूप से यह तुला राशि के लिए भी है, क्योंकि मैंने कई कुंडलियां ऐसी देखी, क्योंकि ग्रहों के राजा हैं सूर्य, और अगर वो आपके केंद्र में हो, आपसे सीधा सीधा जुड़ जाएं, तो सीधी सी बात है कि आपको तेजस्वी बना देंगे। अब मान लीजिए कि आप तुला लग्न के हैं और सूर्य आपके लग्न में बैठे हैं, तो वो 10 अंश से ऊपर हैं तो आपको निश्चिंत रहना है। अगर 10 अंश से नीचे हैं और शुक्र नीच भंग उनका करा दे रहे हैं केंद्र में बैठ करके, तो उस अवस्था में मैंने कई ऐसे जातकों को देखा जो उच्च पदस्थ अधिकारी हैं, जो उच्च पदस्थ अधिकारी हैं, जो राजनीति में बढ़िया लाभ कमा रहे हैं, नाम कमा रहे हैं, यानी कि लग्नगत सूर्य खराब फल नहीं देंगे। अब यहां पर चूंकि आप जानते हैं कि यहां और यहां सूर्य कारक और यहां दिग्बली होते हैं, तो मान लीजिए आपकी कुंडली के लग्न में बैठे हैं, आप कुंभ लग्न के हैं, तो ये कैसा फल देंगे? अगर आपके सूर्य बलवान हैं, यदि आपकी जो कुंभ राशि कौन सी राशि है, तो यह विषम राशि है। यहां पर 0 अंश से लेकर के 6 अंश तक सूर्य बाल अवस्था में होंगे और उससे ऊपर बढ़ने पर कुमार और क्रमशः युवा, फिर वृद्ध और मृतावस्था की तरफ जाएंगे। अब मान लीजिए कि आपकी कुंडली के लग्न में ये सूर्य बलाबल के साथ हो, 6 अंश तक भी हो तो भी फल देंगे, 6 अंश से ऊपर हो तब तब भी फल देंगे। अब यहां ये एक केंद्र के मालिक हैं और देखा जाए तो इनकी जो उच्च की राशि होती है वो पराक्रम में बनती है। आप चाहें तो इस लग्न में सूर्य का रत्न धारण कर सकते हैं, मैं उसकी मनाही नहीं करूंगा। सूर्य का रत्न यहां नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि लग्न में वायु तत्व की राशि है और सूर्य अग्नि तत्व है। वायु तत्व जो कि स्थिर राशि है, यहां जाकर के इनका प्रभाव खराब नहीं होने वाला। लेकिन यह ध्यान रखिएगा कि शनि आपकी कुंडली में कहां बैठे हैं। अगर शनि 1 2 3 घर आगे बैठे हैं, यानी आपकी कुंडली में शनि द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ भाव में बैठे हैं अथवा दसम, एकादश, द्वादश भाव में बैठे हैं, तो सूर्य के साथ ये तात्कालिक मित्रता करेंगे। नैसर्गिक रूप से ये दोनों मित्र नहीं हैं, लेकिन तात्कालिक मैत्री होने के कारण ये समभावस्थ हो जाएंगे और समभावस्थ गत सूर्य आपको निश्चित ही श्रेष्ठ फल देने वाले होंगे। आप उच्च पदस्थ अधिकारी बन सकते हैं, आप गवर्नमेंट जॉब में या किसी भी सेक्टर में, किसी भी फील्ड में उच्च पदस्थ होंगे। आपके उच्चाधिकारियों से सदैव आपकी बनेगी। आप निम्न पद पर भी होकर के उच्च पद जैसा काम करेंगे, आपसे पूछ करके, आपसे राय लेकर के काम किया जाएगा। ये निश्चिंत होकर के आप ऐसा मान सकते हैं कि एक सामान्य पद पर रह करके भी आप बड़े पद जैसा काम करेंगे, आप माननीय होंगे, क्योंकि कुंभ राशि श्रेष्ठतम राशि है और यहां अगर लग्न में हो जाए सूर्य तो निसंदेह आपको श्रेष्ठ फल देंगे। अब यहां बैठे सूर्य सप्तम भाव पर अपनी दृष्टि डालेंगे तो सीधी सी बात है कि सप्तम की जो राशि है वो उन्हीं की राशि है।
अब सप्तम भाव पर कोई पापग्रह न देख रहा हो, कोई पापग्रह वहां न बैठा हो, तो आप दाम्पत्य जीवन के बाद और श्रेष्ठ विकास करेंगे। लेकिन अगर यहां पर किसी पापग्रह की दृष्टि हो, पाप प्रभाव पड़ रहा हो, तो आपकी पत्नी के साथ मतभेद शुरू करा देंगे। पत्नी के स्वास्थ्य में निरंतर एक स्थिति नहीं बनेगी, उतार चढ़ाव बना रहेगा। हम वहां पर आएंगे तो और बृहत रूप से इसको समझेंगे। लेकिन लग्नगत सूर्य बैठ करके सप्तम स्थान में आपको फायदा ही देंगे अगर वो पीड़ित न हो। शनि के साथ उनका संबंध ठीक हो तो व्यापार में आपको श्रेष्ठ सफलता दिलाएंगे, नौकरी में आपको श्रेष्ठ सफलता दिलाएंगे, अधिकारी बनने में, राजनीतिज्ञ बनने में, जीवन काल में सर्वश्रेष्ठतम पाने में ये सूर्य आपको शत प्रतिशत मदद करने वाले हैं। पीड़ित होने की अवस्था में आपको ये कलंकित करा देंगे, बेवजह की परेशानियां खड़ा कराएंगे, आपके पिता को कष्ट देने लगेंगे अथवा पिता के साथ आपके संबंधों को खराब करा देंगे। पत्नी के साथ दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति शुरू हो जाएगी। अब आ जाइए कुंडली के द्वितीय भाव में। मीन राशि जल तत्व की राशि है, गुरु के साथ सूर्य का संबंध आप अवश्य देख लीजिए। ये याद रखिए कि यहां सूर्य भी कारक नहीं है और गुरु भी कारक नहीं है। वैसे तो सूर्य और शनि आपस में सम हैं, न मित्र न शत्रु, नैसर्गिक मित्रता में भी, तात्कालिक मैत्री में जरूर इस बात को आप लोगों को देख लेना है। अब यहां ये देखिए कि गुरु किस अवस्था में है, कहां है। चूंकि ये जल तत्व की राशि है और यहां पर अगर देखा जाए तो अष्ट, ये जो तीसरा भाव है पराक्रम भाव, ये कहीं ना कहीं मंगल इस लग्न में सर्वथा अकारक होने वाले हैं। द्वितीय भाव की यदि बात करूं तो यहां से ये भाव यानी अष्टम के सामने होने से यह भी एक सामान्य मारक भाव बन जाता है। लेकिन यहां पर सूर्य यदि आपकी कुंडली में बैठे हैं, पीड़ित नहीं है, तो निस्संदेह आपको ये अचल संपत्ति, धन धान्य, समृद्धि, अचल संपत्ति जो कि पैतृक हो, अवश्य दिलाएंगे। ऐसे जातकों के पास धन संपदा बड़ी मात्रा में पितरों से यानी पिता दादा से प्राप्त उनको हो जाती है। यहां बैठे सूर्य आपकी वाणी से, ओजस्वी वाणी से सबको सम्मोहित कराने वाले, नौकर चाकर से परिपूर्ण एक शानदार और बेहतर व्यवस्थित जीवन देते हैं। आपकी कुंडली में चूंकि ये सप्तमेश होकर के धन भाव में बैठे हैं, तो पत्नी के आने के बाद आपके जीवन काल में यानी दाम्पत्य शुरू होने के बाद अचल संपत्ति और ज्यादा बढ़ जाती है और ज्यादा आपका समा-, समाज में मान सम्मान बढ़ जाता है। वहीं आपकी कुंडली के यदि पराक्रम भाव में जाकर के बैठे हैं सूर्य, तो यहां पर मैं सबसे पहले बता दूं कि यह भाव अकारक होने वाला है, क्योंकि मंगल शनि के मित्र बिल्कुल नहीं बनेंगे और ये यहां पर कष्ट देंगे। लेकिन मैं पुनः कहूंगा कि केवल इस भाव से इस भाव का प्रभाव कभी ना निकालिए, क्योंकि ये देखिए कि मंगल यहां पर अपने एक और राशि केंद्र में भी दिए हुए हैं। तो हमें यह देख लेना है कि मंगल किस अवस्था में बैठे हैं, कहां पर बैठे हैं, उनकी प्लेसमेंट कहां है। अगर वो मंगल अतिमित्र होकर के बैठे हों, बली होकर के बैठे हों, तो हमें सीधे सीधे कूद करके इस प्रभाव पर नहीं आ जाना है कि यहां पर आकर के इस भाव के मालिक मंगल तो खराब फल ही देंगे, सूर्य जाकर के और खराब फल देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहां पर बैठे सूर्य उच्च के हो जाएंगे और अगर वो 10 अंश तक हैं तो परमोच्च हैं, और उस अवस्था में ये सारे सुखों को देने वाले होंगे। ये पराक्रमी आपको बना देंगे, ये सर्वश्रेष्ठतम आपको बना देंगे। अपने भुजबल से, अपने बाहुबल से आप सब कुछ पाने वाले हैं। यानी कि आपके लिए ये बात सत्य सिद्ध होगी कि सब कुछ आप अपने बल पर पाएंगे। चूंकि बार बार कहूंगा कि यहां बैठे सूर्य आपके भाग्य से संबंध बनाएंगे और भाग्य से संबंध बनाने के कारण आप अपना भाग्योदय खुद करने वाले हैं। यानी आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान में यदि सूर्य हैं, आप कुंभ लग्न के हैं और पराक्रम में सूर्य बैठे हैं, तो उच्च के सूर्य सब कुछ आपको देंगे। छोटे भाइयों से आपको लाभ रहेगा। लेकिन अगर ये सूर्य पीड़ित हो जाएं तो क्या होगा? अब अगर ये सूर्य पीड़ित हो जाते हैं तो निसंदेह आपके छोटे भाइयों को कष्ट देंगे, आपका मन किसी काम में नहीं लगेगा। पराक्रम करने की इच्छा तो आपकी होगी, कोई काम आप शुरू भी करेंगे लेकिन उसे अंत तक नहीं ले जाएंगे। घर परिवार में आप बेवजह कलह करते पाए जाएंगे, यानी आपसे बेवजह ही कलह की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। करेंगे आप, क्रेडिट ले जाएगा कोई और। पराक्रम करेंगे आप, लेकिन अपनी वाणी के कारण, अपने कुछ स्वभाव के कारण नुकसान में सदैव रहेंगे आप। यह पीड़ित होने की अवस्था में है, याद रखिएगा। अब यहां पर मंगल के घर में होने के कारण सूर्य अगर मंगल के साथ नैसर्गिक तात्कालिक मैत्री नहीं बनती तो उस अवस्था में ये सूर्य समभावस्थ होंगे और समभावस्थ होकर के भी उच्च के घर में ये आपको बेहतर ही रिजल्ट देंगे। अब आ जाइए कुंडली के सुख भाव में हम आ जाते हैं। सप्तमेश का सुख भाव में होना बहुत बढ़िया है। यहां पर सूर्य पृथ्वी तत्व की राशि में आए हुए हैं, पृथ्वी तत्व की राशि में होने से कोई दिक्कत नहीं। शुक्र इस लग्न के सर्वाधिक कारक ग्रह हैं और सर्वाधिक कारक के घर में आकर के राजा यानी ग्रहों के राजा सर्वाधिक श्रेष्ठ फल दे सकते हैं। बस आपको यह देखना है कि ये किस अवस्था में है, इनकी डिग्री को देखिए कितने अंश तक बैठे हैं। यहां पर सूर्य के साथ यदि बुध भी बैठ जाते हैं तो बुधादित्य योग, और वो श्रेष्ठ बुधादित्य योग बनने वाला है क्योंकि बुध इस लग्न में कारक होने वाले हैं, तो वो अपना रिजल्ट आपको दे देंगे क्योंकि यहां से बैठे बुध केंद्र त्रिकोण राजयोग कर लेंगे और फिर आपको उस बुधादित्य योग का बेहतर फल मिल जाएगा। अब यहां पर बैठे सूर्य कुछ ऐसी अवस्था है जहां आपकी माता का स्वास्थ्य भी खराब कर सकते हैं, पिता के साथ आपके संबंध खराब करा सकते हैं। वो कौन सी अवस्था है? वो कार्य क्षेत्र में आपको कष्ट दिला सकते हैं, वो आपके द्वारा आपके घर में कलह उत्पन्न करा सकते हैं। तो वो अवस्था कौन सी है? वो अवस्था है कि ये सूर्य शनि से दृष्ट हो जाएं, ये सूर्य शुक्र के साथ तात्कालिक मैत्री में शत्रुता बना ले तो ये शत्रु भावस्थ हो जाएंगे और शत्रु भावस्थ सूर्य निश्चित रूप से आपके घर में कलह उत्पन्न कराएंगे। जीवन काल में भूमि, भवन, जायदाद, वाहन ये सब आप अर्जित करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं गलत निर्णयों से या किसी न किसी कारणवश आपको ये सारी की सारी संपत्ति गंवानी पड़ सकती है। सूर्य यहां पीड़ित न हो तो आपके मित्र सभी आपसे जुड़े रहने वाले होंगे, लेकिन पीड़ित होने की अवस्था में केवल और केवल आपको ठगने के लिए, आपको धोखा देने के लिए ही लोग आपसे जुड़ेंगे। वैसे तो आपके मुंह पर खूब आपकी प्रशंसा की जाएगी, लेकिन सदैव आपको नुकसान पहुंचाने का प्रयत्न किया जाएगा। तो ये देखिए कि आपके सूर्य की स्थिति क्या है, ये सूर्य कितने अंश तक बैठे हैं और किस अवस्था में बैठे हैं। अगर ये ठीक है, तात्कालिक मैत्री में सूर्य शुक्र के साथ मित्रता बनाते हैं तो निसंदेह ये आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होने वाला है। आ जाइए कुंडली के पंचम स्थान में, वायु तत्व की राशि है, द्विस्वाभाविक राशि है और ये कारक भाव है, यानी यहां भी कारक भाव, यहां भी कारक भाव। यहां पर बैठे सूर्य सप्तमेश होकर के पंचम स्थान में आएंगे। यहां पर बैठे सूर्य कई बार कष्ट देंगे, ये ध्यान रखिएगा। यहां पर बैठे सूर्य कई बार संतति उत्पन्न में तो भयंकर कष्ट मैंने देते देखा है, यानी सप्तमेश पंचम भाव में जाकर के बैठ जाए तो शास्त्र तो यहां तक कहता है कि जातक निसंतान होता है, लेकिन ऐसा हर मामले में नहीं होगा। ये याद रखिएगा कि कभी भी फल कथन करने में केवल एक कुंडली पर फल कथन सर्वथा गलत है, क्योंकि संतति उत्पन्न दो लोग करते हैं और दोनों की कुंडलियों को देख करके ये बात कहनी चाहिए, लेकिन फिर भी इस पर हमें विचार अवश्य करना होगा। यहां पर बैठे सूर्य पीड़ित होने की अवस्था में आपको सबसे ज्यादा नुकसान शुरुआती दौर में आपकी शिक्षा को दे देंगे, पिता के साथ आपके संबंधों को दे देंगे, पढ़ाई करेंगे आप कुछ और, कार्य क्षेत्र चुना जाएगा कुछ और, और उन कार्य क्षेत्रों में भी जाकर के आपको सफलता ठीक से नहीं मिलेगी, लगातार परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अगर ये सूर्य बुध चूंकि यहां और यहां होंगे या यहां होंगे, बुध अगर इनके साथ तात्कालिक मैत्री बना ले और इस सूर्य के पास पॉइंट अच्छा हो, बल अच्छा हो, तो आपको आगे चल करके जीवन काल में धनोपार्जन कराने में सहयोगी होंगे, क्योंकि इनकी दृष्टि आय भाव पर पड़ेगी जो अग्नि तत्व की राशि है और वो गुरु की राशि है, और वहां से ये जीवन काल में आपको धन धान्य बड़ी मात्रा में दिलवाएंगे, जातक अपने भुजबल से धन अर्जित करेगा। वहीं आपकी कुंडली में सप्तम भाव का मालिक ये सूर्य षष्ठम भाव में आकर के बैठ जाए तो क्या होगा? तो ये पत्नी को रुग्ण बनाएगा, पत्नी के स्वास्थ्य में सदैव समस्या उत्पन्न होगी। सबसे पहले तो विवाह में कष्ट होगा, विवाह होने में दिक्कत आएगी, विवाह होने के बाद दाम्पत्य जीवन में नाना प्रकार के मतभेद की स्थिति बनी रहेगी, पत्नी के साथ लगातार मतभेद की स्थिति बनी रहेगी। लेकिन यहां यह बात ध्यान रखना है कि यह सूर्य की खुद की राशि है, और सूर्य जाकर के बैठे हैं किसके घर में? तो चंद्रमा के घर में। चंद्रमा के वो तात्कालिक, चंद्रमा के वो नैसर्गिक मित्र हैं और तात्कालिक मैत्री में मित्रता हो जाती है। और ये सूर्य अगर पीड़ित नहीं होते तो ये जो सारी बातें मैंने कही है बड़ी कम मात्रा में होगी। हाँ, यहां बैठे सूर्य आपको शत्रुहंता भी कई मामलों में बनाएंगे, लेकिन ये पत्नी के स्वास्थ्य में समस्या या तो खड़ा करें या पत्नी के साथ अनबन कराएं, ये जरूर कराएंगे। पत्नी का स्वभाव बड़ी उग्र हो सकता है, पति का स्वभाव उग्र हो सकता है, और वो वहां जाकर के बैठ जाएं तो फिर कष्टदायी सिद्ध होने वाले हैं, कष्टदायी सिद्ध होने वाले हैं। फिर ये आपके हड्डियों में दर्द की शिकायत ले आएंगे, फिर आपके बालों की झड़ने की शिकायत होगी, फिर नाना प्रकार के रोग हो सकते हैं, फिर नाना प्रकार की परेशानियां हो सकती हैं, फिर ऋण में भी आप फंस सकते हैं। लेकिन पुनः इतनी सारी बातों को सोचने से पहले ये देख लें कि ये सूर्य किस अवस्था में है। चंद्रमा से ये किसी भी प्रकार से शत्रुता यहां नहीं होगी, क्योंकि ये समभावस्थ हो सकते हैं। और अगर ये सूर्य राहु के साथ न हो, शनि से दृष्ट न हो, तब आपको कहूंगा कि डरने की आवश्यकता नहीं है, ये आपके लिए फायदेमंद होंगे। अगर आप ऋण में हैं तो डरिए मत, ऋण आपका उतर जाएगा। ऋण से आपको डरने और घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। उस अवस्था में आप केवल अपने चंद्रमा को देख लीजिए। अब आपकी कुंडली में यदि सप्तम भाव में ही सूर्य आकर के बैठ जाएं तो क्या होगा? सीधी सी बात है, इनकी दृष्टि लग्न पर जाएगी, सूर्य स्वराशिस्थ हो जाएंगे, बीस अंश तक हैं तो मूल त्रिकोणस्थ होकर के बैठेंगे यहां पर। और आपको यह देख लेना है कि सूर्य लग्न को देख रहे हैं तो लग्न में और कौन-कौन से ग्रह बैठे हैं। लग्न को देख करके निश्चित रूप से ये आपको आपकी स्थिरता के बाद, क्योंकि आप बहुत स्थिर स्वभाव के व्यक्ति हैं, आप शांतचित्त व्यक्ति हैं, आप हर परिस्थिति में सामंजस्य करने वाले हैं, लेकिन लग्न को देख करके आपके अंदर ये उग्रता भर देंगे, आपके अंदर ये क्रोध भर देंगे, आपके अंदर ये चिड़चिड़ापन भर देंगे। और तो और आपके पति अथवा पत्नी के स्वभाव में भी ये उग्रता भर सकते हैं। अगर ये पीड़ित हो जाएं तो दाम्पत्य जीवन को ये कष्टदायी बना देंगे। अगर राहु से, राहु के साथ ये संबंध बना लें, शनि से दृष्ट हो जाएं, यहां ग्रहण इनको लग जाए, तो उस अवस्था में निस्संदेह आपके दाम्पत्य को ये कमजोर करेंगे, दाम्पत्य जीवन में समस्या उत्पन्न करेंगे। लेकिन पुनः कहूंगा कि इस बात का फलाफल तब किया जाए जब ये देख लिया जाए कि ये किस अवस्था में है। पीड़ित नहीं है, आप निश्चिंत हो जाइए, ये आपको कोई कष्ट नहीं पहुंचाएंगे। ये व्यापार में आपको लाभ पहुंचाएंगे, आपको व्यापार कराएंगे, आपके शासन और प्रशासन में बड़ी अच्छी पकड़ दिला देंगे, ये बढ़िया यहां से फल भी देंगे। अब आ जाइए कुंडली के अष्टम स्थान में, पंचमेश और अष्टमेश यहां पर बुध बनते हैं। अब बुध भी आसपास ही कहीं होंगे। अब आ जाइए बुध की राशि में, यहां पर बैठे सूर्य आपको आध्यात्मिक, चूंकि ये कैसी राशि है तो भूमि तत्व की राशि है, सम राशि है, यहां पर आकर के सूर्य बैठेंगे तो आपको आध्यात्मिक बनाएंगे। सप्तमेश का अष्टम स्थान में जाना कष्टदायी थोड़ा तो होगा। पत्नी आपकी आध्यात्मिक धर्म, पति अथवा पत्नी धार्मिक प्रवृत्ति के, आध्यात्मिक प्रवृत्ति के, अच्छी सोच के, लेकिन हो सकता है रुग्ण होंगे, हो सकता है वो उनके स्वास्थ्य में समस्या हो जिसके चलते आपको परेशान रहना पड़ता होगा। लेकिन यहां बैठे सूर्य अगर उनकी अवस्था अच्छी है तो वो बहुत हद तक आपको, बहुत हद तक, क्योंकि उन्होंने अपने ही घर से द्विद्वादश का संबंध बनाया है और द्विद्वादश का संबंध बनाने की अवस्था में वो आपको कुछ मामलों में तो कष्ट अवश्य दे सकते हैं, कुछ मामलों में वो कष्ट आपको अवश्य दे सकते हैं। अब वो मामला कौन सा होगा ये आपको देखना है। अगर ये सूर्य पीड़ित नहीं है, पीड़ित तो लगभग ये नहीं ही होंगे, ग्रहण इनको न लगा हो, शनि की दृष्टि न पड़ती हो, तो आपको ये आध्यात्मिक बनाएंगे, आपको ये धार्मिक बनाएंगे, आपको ये ऊंची सोच वाले बनाएंगे, आपको ये धन धान्य से परिपूर्ण कर देंगे। आप यहां बैठे सूर्य से इस बात से बिल्कुल मत डरिए कि आपको ये कोई नुकसान पहुंचाएंगे, क्योंकि सूर्य को छठवें आठवें बारहवें का दोष नहीं लगेगा और यहां बैठे सूर्य कोई कष्ट तब तक नहीं देंगे जब तक पीड़ित ना हो। अब आ जाइए कुंडली के भाग्य भाव में। तुला राशि में ये नीच के होंगे, 10 अंश तक हैं, तो कितनी किस तरह की स्थिति है ये देखिए। शुक्र कहां बैठे हैं ये देखिए। शुक्र अगर केंद्र में कहीं भी बैठे हो तो ये आपका सूर्य, इनका नीच भंग हो जाएगा और नीच भंग होने की अवस्था में ये सूर्य भाग्य में बैठ करके कारक होकर के फल देंगे और आपको निश्चित हो, निश्चिंत हो जाना है कि ये आपको सर्वश्रेष्ठतम पद पर ले जाने वाले हैं। इस सूर्य से आपको इसलिए नहीं डरना कि आप कुंभ लग्न के हैं, आपको क्या ये फायदा देंगे। ये सूर्य आपको सरकारी नौकरी दिलवाएंगे, ये सूर्य आपको प्रशासन में संबंधित, ये शासन प्रशासन में आपकी पैठ बनवाएंगे, ये सूर्य आपको राजनीति में दिलवाएंगे, ये सूर्य आपको ज्योतिषी बनाएंगे, ये सूर्य आपको विद्वान बनाएंगे, ये सूर्य आपकी उच्च शिक्षा में सर्वथा सहयोगी होंगे। लेकिन पीड़ित होने की अवस्था में ये कष्ट दे देंगे क्योंकि ये नीच के घर में जाएंगे। हां, इस अवस्था में ये जरूर ध्यान रखना है कि सप्तम भाव का मालिक जाकर के भाग्य भाव में बैठा है तो ये कहा जाना चाहिए कि जातक विवाह के बाद भाग्य पाएगा, जातक विवाह होने के बाद और पूरी तरह से भाग्य को प्राप्त होने वाला है। लेकिन पीड़ित होने की अवस्था में विवाह के बाद ये और नीचे भी जा सकता है। इसलिए ये बहुत सोच समझ करके देख लेना है कि जब भी ऐसे जातक विवाह करें तो कुंडली मिलाकर के सामने वाले का भी सूर्य देख लें, सामने वाले के भाग्य को भी देख लें और इसके बाद ही सूर्य पीड़ित हो तो यहां बैठे सूर्य की निरंतर आप आराधना करिए, निरंतर आपको आराधना करनी है, जितना अधिक से अधिक हो सके इस सूर्य की आराधना करिए, आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होने वाला है। अब इस लग्न में देखा जाए तो आप यहां बैठे सूर्य का रत्न धारण कर सकते हैं, यहां भी बैठे सूर्य का रत्न धारण कर सकते हैं। यहां वाले सूर्य का मैं रत्न धारण करने की सलाह नहीं दूंगा, यहां बैठे सूर्य के भी रत्न की धारण सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि हो सकता है ये आपके स्वास्थ्य में समस्या उत्पन्न करेंगे और रत्न धारण करके आप अपने दाम्पत्य जीवन को और खराब करेंगे।
यहां बैठे सूर्य के रत्न की जगह आराधना कहूंगा। आजीवन सूर्य की आपको आराधना करनी है, आजीवन सूर्योदय के बाद नहीं सोना, ये आपको ध्यान रखना है, ये व्रत ले लेना है। आ जाइए भाग्य भाव में, कर्म स्थान में, सप्तमेश कर्म स्थान में जाकर के बैठ जाएं तो विवाहोपरांत आपके कर्म में वृद्धि होगी। आप व्यापार कर सकते हैं, आप नौकरी में श्रेष्ठतम सफलता हासिल कर सकते हैं। कर्क राशि, माफ करिएगा वृश्चिक राशि, ये मंगल की राशि है, यहां पर सूर्य दिग्बली हो जाते हैं, है तो ये जल तत्व की राशि, लेकिन यहां बैठे सूर्य आपको शत प्रतिशत उच्च पदस्थ अधिकारी बनाएंगे। किसी किसी कार्यक्रम में किसी दर्शक ने मुझसे कहा था कि मेरी कुंडली में तो इस तरह की स्थिति है, लेकिन मैं सरकारी नौकरी में नहीं हूं। भाई, सरकारी नौकरी में होने का यह अर्थ नहीं है कि प्रत्येक व्यक्ति सरकारी नौकरी में चला जाए। आपको यहां तक पहुंचना है, मंजिल यहां है, राह कोई भी आप ले सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वो सरकारी नौकरी ही होगी। अब यहां पर बैठे सूर्य अगर सरकारी नौकरी देते हैं, और हो सकता है आप सरकारी नौकरी के लिए आपने शिक्षा ही ग्रहण न की हो। घाघ ये ऐसे ज्योतिषी हुए थे कि जिन्होंने कभी पाठशाले का मुंह नहीं देखा, लेकिन बिना पाठशाला का मुंह देखे ही अपने आप में ये संपूर्णतम दिग्दर्शी तो थे ही, भविष्यवक्ता थे। तो जरूरी नहीं है कि आप उस जगह पर किसी और माध्यम से, हो सकता है आपको दिग्दर्शी बनना है, आपको भविष्यदर्शी बनना है, भविष्यवेत्ता बनना है, आप किसी और माध्यम से बन सकते हैं। जरूरी नहीं है कि उसके लिए आपको पाठशाला जाना पड़े। जरूरी नहीं है कि अगर आपको सरकार सरकार और प्रशासन पर आपका दबदबा कायम होना है तो वो सरकारी नौकरी से हो, आप किसी और माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो यहां बैठे सूर्य आपको सर्वथा लाभदायी होंगे। आप चाहें तो माणिक्य रत्न धारण कर सकते हैं, आप चाहें तो माणिक्य रत्न धारण कर सकते हैं और सूर्य के प्रभाव को और बलवान बना करके लाभ ले सकते हैं। पीड़ित होने की अवस्था में पिता के साथ संबंध, पिता को कष्ट देने वाले आपकी मां को भी ये कष्ट दिलवा देंगे, क्योंकि उनकी दृष्टि मां के घर पर पड़ेगी तो कई बार माता के साथ संबंध विच्छेद तक कराते मैंने इनको देखा है। तो इस मामले में आपको जरा मिला लेना है कि ये पीड़ित तो नहीं। प्रॉफिट हाउस में आ जाइए, यहां बैठे सूर्य अत्यंत श्रेष्ठ है, यहां बैठे सूर्य का आप रत्न अवश्य धारण करिए। विवाहोपरांत आपके जीवन में आय की जबरदस्त वृद्धि होने वाली है, यानी कि विवाह के लिए इंतजार कर रहे हैं या इस बात के लिए इंतजार कर रहे हैं कि सफल हो जाऊंगा तो विवाह करूंगा, तो मैं कहूंगा विवाह कर लीजिए, सफल हो जाइएगा, क्योंकि धनुराशि अग्नि तत्व की राशि है और यहां पर सूर्य अत्यंत श्रेष्ठ फलदायी हो जाने वाले हैं। यहां पर बैठे सूर्य अगर बलवान हैं तो और बलवान इस सूर्य को बनाइए, इस सूर्य की आराधना भी करिए और इस सूर्य का रत्न भी धारण करिए। जीवन पर्यंत आपको पैसे की कमी नहीं होने देंगे। अगर ये ग्रहण में भी जाते हैं तब भी मैं कहूंगा कि पैसे की कमी नहीं लाएंगे, तब आप रत्न धारण की जगह केवल आराधना कीजिएगा। बारहवें भाव में आ जाइए, मकर राशि।
सप्तमेश होकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, पीड़ित होने की अवस्था में विवाह को कोर्ट में ले जाएंगे। पीड़ित होने की अवस्था में आपका विवाह तलाक तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा, या पत्नी का स्वास्थ्य खराब हो जाए, पति या पत्नी की मृत्यु हो जाए, दाम्पत्य जीवन को ये खत्म कर देंगे। लेकिन पीड़ित नहीं है तो डरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन ये सप्तमेश होकर के बारहवें भाव में बैठे हैं, सो सावधान तो आपको सदैव रहना है। ये ऋण में डाल सकते हैं, आपको कोर्ट कचहरी के चक्करों में डाल सकते हैं, व्यापार वगैरह अगर आप करते हैं तो बहुत सावधानी से करिए, अपने आप को सुरक्षित रख करके करिए। इन मामलों में आपको सदैव ध्यान रखना है। यहां बैठे सूर्य अगर शनि के साथ तात्कालिक मैत्री बना लें, यानी कि यहां पर बैठे हैं सूर्य और आपकी कुंडली में यहां बैठे हैं शनि, तो आप निश्चिंत हो जाइए कि ये सूर्य आपके लिए फायदेमंद होने वाले हैं। पत्नी धार्मिक मिलेंगी, उनके आने के बाद आपके भी जीवन में धर्म, कर्म, अध्यात्म या इनसे संबंधित दान, लोगों का मान सम्मान पाने में आपकी और मदद पत्नी के द्वारा हो जाएगी, वो आपके लिए फायदेमंद होगा। पीड़ित होने की अवस्था में ठीक विपरीत होगा। दाम्पत्य जीवन के पहले आप बहुत श्रेष्ठ थे, इसके बाद आप बहुत परेशान हो सकते हैं। तो उस अवस्था में भी कहूंगा कि सूर्य की आराधना करिएगा, नियमित आराधना करिएगा। कुछ दिन पूर्व में मुझे किसी ने कहा था कि अगर सूर्य यहां पर बैठ करके बैठे हैं और अगर मैं उनकी आराधना करूंगा तो हो सकता है वो और बली हो जाएंगे और मुझे कष्ट देने लगेंगे। कोई भी ग्रह आपको कभी कष्ट देता ही नहीं है। फिर ये कष्ट क्या है, क्यों हमें कष्ट होता है? ये कष्ट हमें हमारे प्रारब्ध के कारण, हमारे कर्मों के कारण होता है। और जब हम इन ग्रहों की या उन ग्रहों के अधिपतियों की आराधना शुरू कर देते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारे जो प्रारब्ध हैं वो आते हैं, हमें कष्ट देते हैं, लेकिन वो पॉजिटिविटी, वो एनर्जी ग्रहों से हमें बड़ी मात्रा में मिलने लगती है और वो छत्र छाया बनकर के हमारी सुरक्षा कर देते हैं और तब हमें कष्ट महसूस ही नहीं होता। तो आज के लिए बस इतना ही। कुंभ लग्न के बारहों भाव में सूर्य के प्रभाव के बारे में मैंने आपको बताया। कल मीन राशि में हम बारहों भाव में सूर्य के प्रभाव को जानेंगे। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।